उस बच्ची ने कहा कि 26 को शादी है। हम समझ नहीं पाए, शायद 26 फरवरी कह रही है, लेकिन वो दो दिन बाद ही था। मैं घर वापस आ गया, वक्त है अभी। वो बार बार पंच के पास जाती रही, वो सरदार जी मेरे लिए चूड़ी लेके आएँगे, वो सूट लेके आएँगे, हम उसको उम्मीद दे के आ गए थे। लेकिन समझने में गलती लगी, वो 26 फरवरी नहीं 26 जनवरी था। सिर्फ हमारे पास एक दिन का वक्त था। उस एक दिन में क्या कुछ किया मैं आगे बताऊंगा आपको। पहले मैं आपको ये बता दूं, ये मेरी गाड़ी है, पूरी तरह से सामान से लदी हुई है। उसके बाद ये दूसरी गाड़ी देवेंद्र साहब की, जिनको हम आज अपना काम छोड़कर अपने साथ लेके आए हैं, ये पूरी गाड़ी सामान से लदी हुई है। ये रितिका जी की गाड़ी है, ये भी सामान से पूरी तरह से लदी हुई है, पूरी तरह से लैस, किसी के बैठने की जगह नहीं है, सिर्फ दो लोग इसमें बैठे हैं। उसके बाद जो रास्ते में हमें लोग मिले, कोई रास्ते में इक्यावन सौ लेकर खड़ा है, कोई इक्कीस सौ, कोई राशन, कोई कपड़े, कोई सूट।
पायलां ते छल्लियाँ।
आंटी ये पैसे पैसे रौह्न दे।
हैं?
पैसे बहुत होई गे न पैसे असें केह् करने न?
अच्छा ठीक।
हाँ। ये पैसे तुस वापस रक्खी लैओ।
ठीक है।
ये तुसें केह् दित्ती पायल?
पायलां पायलां ते छल्लियाँ।
ठीक है।
बहुत मदद होगी, बहुत, किसी पैसे की जरूरत है ही नहीं। ये एक गाड़ी ये है, एक गाड़ी ये भरी हुई है, दो गाड़ी पीछे भरी हुई है।
शादी कब है? कल कल है?
शादी कल शाम को।
अच्छा ये मैंने डाल दिया बीस बीस।
नहीं, कितने हैं ये, कितने हैं?
इसमें इक्कीस सौ रुपये कुछ ज़्यादा नहीं है।
भाजी नहीं चाहिए ये।
प्लीज मैं मैं कल से बड़ी आस लगा के फिर।
अच्छा मेरी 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 बात सुनो ना, चोरी आएगी ना उसमें हम आप दे देंगे, इसमें नहीं, इसमें हो गई मदद बड़ी, बहुत मदद होगी।
मदद हो गई,
आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी इतनी देर आपने वेट किया हमारा।
नहीं ऐसी कोई बात नहीं।
नहीं लिए हमने, हम मना करते गए क्योंकि ओवरफ्लो हो रहा था। ये पूरी दास्तान मैं आपको आगे जाके सुनाऊंगा। अभी हमें जम्मू से निकले हुए शायद तीन साढ़े तीन घंटे हुए हैं, शायद एक डेढ़ घंटा और जाना है, वहां जाकर वो उम्मीद उसको देनी है। शायद मैं अभी ये भी नहीं जानता कि वो समझ पाई होगी बच्ची अब तक कि उसके लिए लोग क्या सौगात लेके आ रहे हैं। उसने एक चूड़ा मांगा था, एक सूट मांगा था और कुछ राशन मांगा था। आपने क्या दिया ये मैं वहां पहुंच के बताऊंगा आपको। नाम क्या आपका? नाम नहीं है कुछ? कुछ करते हो? क्या करते हो? बहन की शादी है? हाँ, कुछ दिया बहन को? सूट दिया? कुछ नहीं दिया? लोग आएंगे, खाना कैसे खाएंगे?
आप खुश हो अब? आहो। कुछ और नहीं बोलना आहो के अलावा, बस आहो बोलना।
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲ ਤੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਇਹ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਹਨ ਤੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਵਿਆਹ ਇੱਕ ਛੱਡ ਕੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿਆਹ ਹੋਣਗੇ ਅਸੀਂ ਭਾਜੀ ਰੈਡੀ ਹਾਂ।
मुझे तीन से चार क्लासें मतलब सिर्फ कॉल्स के बीच में निकल गई और बच्चे भी मतलब मैं कहता हूँ वो ऊपर वाले की दया कि वो बच्चे इतने सपोर्टिव हैं, उन्होंने कहा सर कोई दिक्कत नहीं, आज किसी की मदद हो रही है, आज आप रहने दो, कोई बात नहीं, हम आज जा रहे हैं, आप कल पढ़ा दे।
कोई आइडिया है कितने लोगों को मना किया है?
500 तो नॉर्मल होंगे, उससे ज़्यादा ही होंगे।
जिनको मना कर दिया। तुस आखेआ ना चूड़ा चाहिदा, लाल बंग चाहिदी, बड़े चूड़े आए दे। सुन्ना भी आए दा, सुन्ना सुन्ना ओह् बी आए दा।
हम्म।
होर केह् चाहिदा हा?
किश निं।
किश नहीं चाहिदा। लोकें ने दित्ते 200 सूट, 150 तो 200 सूट दित्ता, अस लेई आए 20-25 बस, बाकी वापस देई ओड़े उ'नेंगी।
ठीक ऐ।
ठीक कीता?
ठीक ऐ।
ठीक कीता गलत कीता?
ना ठीक।
20-25 बड़े है ना?
बड़े।
बड़े है।
हम्म।
सादा परिवार है, शरीफ है, हम अपनी दुकान चलाएंगे, लेकिन आपने उस फैसले को समझते हुए आपने ये ठीक किया कि इसके खाते में पैसा नहीं डालेंगे, इसको राशन देंगे।
हम्म।
सर, इस फैसले से सब लोग खुशी हैं।
और थोड़ा सा चांदी का सामान, का पैरों के लिए बिच्छू है, पायल, चांदी का सिक्का साथ में मेरे ख्याल।
अरे बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। जी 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 बहुत बढ़िया, बहुत ही उम्दा। आप तैयार भी आप करेंगे। आप ब्यूटी पार्लर काम करते हैं?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
अच्छा, ये तो बड़ा सोने पे सुहागा हो गया।
लहंगा और मेकअप सब कुछ हमारी तरफ से होगा।
बारिश का मौसम है तो मैंने जहाँ के लोकल पंचायत सरपंच है उनसे ताल्लुक़ किया, उनके साथ मिलकर बात करके हमने हॉल बुक किया।
आप कुछ बक्सा वगैरह भी लेके आएंगे अभी?
ना, अभी अभी दे दूंगा, इधर इधर है ना दुकानें।
अच्छा अच्छा।
हाँ, इन जो आदमी मेरे साथ जाएगा मैं उसको लेके दे दूंगा।
मेहंदी लगाई आपने?
आहो।
किसने लगाई?
पौनी आह्ले।
पौनी से कुछ लोग आए थे।
हम्म।
और सामान सूट आए? सूट नहीं आए थे? ये क्या है? <laughs> तुस आखेआ ना चूड़ा चाहिदा, लाल बंग चाहिदी, बड़े चूड़े आए दे। मेकअप किट्टां भी आई दियां, सुन्ना भी आए दा, सुन्ना सुन्ना ओह् बी आए दा।
हम्म। हम्म।
होर केह् चाहिदा हा?
किश निं।
किश नहीं चाहिदा। मुड़ा दिक्खे दा जिन्ना ब्याह् होना?
में निं दिक्खेआ।
नहीं दिक्खे दा? मुड़ा बी शैल ऐ, सब शैल ऐ। किन्ने सूट ऐ? लोकें ने दित्ते 200 सूट, 150 तो 200 सूट दित्ता, अस लेई आए 20-25 बस, बाकी वापस देई ओड़े उ'नेंगी।
हम्म। हम्म। ठीक ऐ।
ठीक कीता?
ठीक ऐ।
ठीक कीता गलत कीता?
ना ठीक।
20-25 बड़े है ना?
बड़े।
बड़े है।
हम्म।
खुश हो तुस?
ठीक ऐ।
मैं हैरान हो गया, सुनने में गलती लगी, सुनने में गलती लगी मुझसे। 26 फरवरी को शादी है, मैंने ये समझा। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। फिर मैंने अपने आप को चेक किया कि हम लोग कहां खड़े हैं। क्या मैं एक खड़ा होकर एक स्टैंड अप कर दूं, क्या मैं लोगों के दिलों तक पहुंच पाऊंगा? क्या जो पाप मुझसे हो गया, क्या मैं उससे बाहर आ जाऊंगा? इस बेटी का नाम आपको नहीं बताऊंगा मैं, इसका चेहरा भी नहीं दिखाऊंगा। क्यों ना आज हम इसका एक नाम रखें, इसका आज हम एक नाम रखते हैं जो नाम हर किसी को पसंद आएगा, किसी को ऐतराज नहीं होगा। क्यों ना इसको आज हम अपनी बेटी के नाम से पुकारें, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो। मेरी बेटी का नाम समरीन है, मुझे इसमें समरीन दिखती है। मुझे लगता है कि ये नाम सबको पसंद आएगा। जो आपकी बेटी का नाम है, आप वो नाम इसको दे दो। दिमाग में वो तस्वीर रखो अपनी बेटी की। और जब ये हमने एक खड़ा होकर एक मैंने रिक्वेस्ट किया आपसे, कोई कहानी आपके सामने नहीं लाई, कोई तस्वीरें पेश नहीं की। आप यकीन मानो, 7 से 8 बजे स्टोरी ऑन एयर हुई थी और रात को 2 बजे, और मैंने कहा था कि 2 दिन तक मैं सभी कॉल उठाऊंगा, लेकिन मैं फेल हो गया मात्र 3 घंटे में। 3 घंटे में मैंने 500 से 700 कॉल्स अटेंड किए। मेरे घर वालों ने कहा बाहर लॉबी में चले जाओ, बच्चों ने सुबह स्कूल जाना है। जब 2 बज गए, मैंने समझा मैं पागल हो जाऊंगा, इतने कॉल मैं अटेंड नहीं कर सकता। कार्तिक साहब को फोन किया, नहीं उठाया। दूसरा किया, नहीं उठाया। तीसरा फोन किया, सो रहे थे। मैंने कहा मैं आपका नंबर दे रहा हूं, आपका नंबर कैप्शन में डाल रहा हूं, बाकी कॉल्स आपको उठाने हैं। और उस आदमी ने बड़ी शिद्दत से बड़ी मेहनत की है इस एक डेढ़ दिन में। कार्तिक साहब, मेरे पास वर्ड्स नहीं है आपकी तारीफ करने के लिए। आपने शायद 1000 से ज्यादा कॉल सुने होंगे, उनको डायरी में नोट किया। ये सब अननोन नंबर थे, पता नहीं कौन था, कश्मीर, जम्मू, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से, बाहर से, दिल्ली से, पूरे हिंदुस्तान से। और उसके बाद जो कॉल आपने रिकॉर्ड किए, जो नोट किए, उनके घर तक गए। एक आदमी की जरूरत थी इसमें, चरणदीप को फोन किया गया कार्तिक साहब द्वारा कि मैं अकेला नहीं कर पाऊंगा, रविंद्र भाई ने कोई जिम्मेदारी दी है। चरणदीप उसमें शामिल हो गया, देवेंद्र साहब उसमें शामिल हो गए। और पिछले 1.5 दिन से ये लोग पूरा जम्मू घूम रहे हैं, यहां से भी कॉल आता है। और मैंने आपको बताया 150 से 200 सूट मना कर दिया, सिर्फ 25, 30, 35, 40 सूट हम लेके आए होंगे, बाकी मना कर दिया।
और काफी लोग नाराज हो गए, आपने अकाउंट नंबर क्यों नहीं डाला? और मैं जानता हूं इस कहानी में मैं अकाउंट नंबर देता, 8 से 10 लाख आप डाल देते, लेकिन मदद सिर्फ करनी है शादी की। हमें इस बच्ची की शादी करनी है। और मैंने आपसे पहले कहा, इस बहन के सात भाई हैं, सात भाई हैं, और जिनका एक भी भाई जवान हो, मैं वो कहानी नहीं करता। वो कमा सकता है, वो दिहाड़ी लगा सकता है, लेकिन मैंने आपसे कहा था सीधे हैं, सीधे हैं। उनमें से एक भाई साहब ये हैं, आप आ जाओ। एक भाई साहब ये हैं, दूसरे भाई साहब ये हैं, सबसे बड़े वाले ये हैं। ये थोड़ा बहुत समझते हैं, लेकिन ये बिल्कुल कुछ नहीं समझते। और बाकी जो पांच हैं वो वैसे ही हैं। और यहाँ के जो पंच हैं, मैं उनको यहाँ के नहीं, शायद साथ लगते गांव के जो पंच हैं, मैंने उनसे पूछा क्या चाहिए, बोले पैसे नहीं चाहिए, सिर्फ राशन चाहिए। और उस बच्ची को एक दो सूट और एक लाल चूड़ी मांग रही है, वो चूड़ा। लेकिन आप लोगों ने बहुत कुछ दे दिया। मैं किसी से बात नहीं करूंगा, लेकिन ये लोग बात कर भी नहीं सकते। जो सवाल मैं इनसे पूछूंगा वो जवाब नहीं दे पाएंगे, तो मैं इनसे बात नहीं करूंगा। बेटी खुश है, बेटी का चेहरा नहीं दिखाऊंगा। शादी बड़े धूमधाम से होगी, बड़े धूमधाम से ये शादी होगी। अब रास्ते में आते हुए जब हम जम्मू से यहां तक पहुंचे, कम से कम 10 से 12 जगह लोगों ने नाका लगाया था मेरे लिए। किसी के हाथ में 5000 था, किसी के हाथ में 10,000 था, किसी के हाथ में 2000 था। एक अमाउंट लेकर खड़े थे। हमने किसी से पैसे नहीं लिए, सबको मना कर दिया, सिर्फ इसलिए कि जरूरत नहीं है साहब। और आप लोगों ने मेरे एक स्टैंड अप पर एक खड़ा होकर कोई तस्वीर नहीं दिखाई। जो प्यार दिखाया है, जो भरोसा आपने मुझ पर किया है, वो काबिल तारीफ है। शत शत नमन है आप लोगों को, जिन्होंने चंद घंटों में इस शादी को मुमकिन कर दिया। कोई तैयारी नहीं थी, हॉल बुकिंग हो, हो चुकी है, हलवाई आ जाएंगे, सब कुछ होगा। All credit goes to Mister Kartik, Mister Charandeep और देव साहब और बाकी लोग जिन्होंने कॉल्स किया। हमने एक भी पैसा अकाउंट में नहीं लिया, अकाउंट नंबर डिस्प्ले ही नहीं किया। कुछ नाम मैं लेने जा रहा हूं। बलदेव सिंह, ये स्कूल की वैन चलाते हैं। ये कहते हैं कि फाइनेंशियल हेल्प की इन्होंने, हमने मना कर दिया, ये ज्यादा अमाउंट देना चाहते थे, हमने मना कर दिया, लेकिन फिर भी इन्होंने एक अमाउंट भेजा है इस परिवार के लिए, कहीं भी लगा देना, हलवाई को दे देना। राजवीर साहब, इन्होंने भी फाइनेंशियल हेल्प की है। उसके बाद गुरु रामदास सेवा ट्रस्ट से बलविंदर साहब हैं, तीस किलो चावल इन्होंने भेजे हैं, दो किलो राजमा। और इसी के ग्रुप में हुक्म सिंह जी हैं, श्राइन बोर्ड में कार्यरत हैं। इन तीस किलो चावल में से दस किलो चावल और दो किलो राजमा हुक्म सिंह जी ने भेजे हैं। शुक्रिया हुक्म सिंह जी आपका और गुरु रामदास सेवा ट्रस्ट का, जो हर किसी की मदद करते हैं। सेवा दल मूल राज, सेवा दल ट्रस्ट है, बहुत ही बढ़िया काम करता है, लोगों की सेवा में पीछे नहीं रहता है। यहाँ वो आ नहीं सके, लेकिन सेवा दल टीम ने, जिसको हेड करते हैं मूल राज जी, इक्कीस सौ रुपये इस परिवार के लिए भेजे हैं। ये हम हलवाई के लिए डिस्पोजल में उसमें यूज करेंगे। सुप्रिया दर, सुप्रिया दर ने मुझे रुला दिया। वो कश्मीरी महिला इतना रोई फोन पर, इतना रोई, और उसने मुझे इतने आशीष दिए, इतनी दुआएं दी, और मैंने बहुत कुछ कमा लिया उससे। उन दुआओं में मैंने बहुत कुछ कमा लिया। सुप्रिया दर जी ने साड़ी और शॉल भेजा है। राजकुमार साहब दिल्ली में हैं, हर कहानी का हिस्सा रहते हैं। राजकुमार साहब दिल्ली में हैं, उन्होंने दिल्ली से, वो कहते थे कि मेकअप किट और मैं कुछ सूट भेजूंगा, लेकिन 26 जनवरी है, बसें नहीं आ रही, कुछ ऐसा कुछ प्रॉब्लम था। फिर उनकी वाइफ ने यहीं से जम्मू से खरीद कर मेकअप किट, कुछ सूट उन्होंने भेजे हैं। शुक्रिया राजकुमार साहब। मानव सेवा संस्था के पी सैनी साहब ने दो सूट और एक शॉल भेजा है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मानव सेवा संस्था के पी सैनी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। उमा जी, उमा जी हमारी हर कहानी का हिस्सा रहती हैं। उन्होंने शिव परिवार की फोटो भेजी है। शिव पार्वती और गणेश महाराज की एक फोटो उन्होंने भेजी है आशीर्वाद के तौर पर, और उसके साथ साथ आर्टिफिशियल ज्वेलरी जिसमें एक सेट है, रिंग है, नेकलेस है, इयरिंग्स है, पायल है, लेडीज पर्स है, बेडशीट है, सूट है, सॉक्स हैं, जेंट्स सूट है, लहंगा है, ये सब उमा जी ने भेजा है। रिस्ट वॉच शायद दूल्हे के लिए, और पच्चीस सौ रुपया कैश। बड़ा कम अमाउंट हमने लिया, हमने उतना ही अमाउंट लिया लोगों से जितना हलवाई के पास चला जाए या फिर छोटे मोटे खर्चों में यूज हो जाए। बोधराज जी कहते थे कि हजार दो हजार भेज दूं, मैंने मना किया, वो नाराज हो गए। फिर उन्होंने कहा मेरा सौ रुपया लेके जाओ, कुछ तो हिस्सा डालो। शुक्रिया बोधराज जी। रितिका जी, उन्होंने ब्राइडल दुपट्टा, सूट और शॉल भेजा है रितिका जी ने। रितिका जी हमारी कहानी का हिस्सा रहती हैं, बहुत ही नरम दिल महिला है रितिका जी। रितिका जी आपका सामान यहाँ पहुंच गया। और रितिका जी की टीम से हैं मोनिका हंस जी, तीन bridal suit, towel set, Jyoti Sharma and Jyoti Kanchru, ये अख-, अखनूर से हैं। इन्होंने स्टॉल्स के लिए मदद की है, स्टॉल की सेवा की है। ज्योति नगरोटा एक स्वेटर भेजा है उन्होंने। और रात को साढ़े ग्यारह बजे मेरा डोर बेल बजा, तब मैं लॉबी में ठिठुर रहा था, फ़ोन सुन रहा था। एक डोर बेल बजा, क्योंकि घर से मैं निकाला जा चुका था अपने कमरे से। उन्होंने कहा, बाहर निकल जाओ, इतने फ़ोन आप डिस्टर्ब कर रहे हो। एक बेल बजा, डरते डरते मैं बाहर गया, बारह बजे कौन आ गया? एक महिला अपने पति को ज़बरदस्ती साथ लेके आई थी, मुझे पता चल गया। उनकी आँख में आँसू थे और उन दो हाथों में दो रिफाइंड पाँच पाँच लीटर की यहीं पे ये पड़ी हैं, ये रेड। दो रिफाइंड की पाँच पाँच लीटर का तेल था। उन्होंने बोला, ये वहाँ तक उस बच्ची तक पहुँचा देना। इस तरह के लोग भी हैं। और जो कॉल्स हमने अटेंड की, वो कमाल थी। वो हमने देखा, वो कमाल की कॉल्स थी। मेरी दो साल की जो मेहनत, दो ढाई साल जब से मैं कहानियाँ कर रहा हूँ, मुझे अपने आप को चेक करने का एक मौका मिला और आपने मुझे पास कर दिया। एक पाप होने से बचा दिया, मुझसे गलती हुई थी। सबसे पहले यहाँ के पंच का जो साथ लगते पंच है, मुझे नाम नहीं पता, नाम क्या पंच साहब का?
रमेश रमेश चंद्र, रमेश।
रमेश चंद्र, जिन्होंने हमें ये कहा राशन चाहिए। रमेश जी यहाँ तक नहीं पहुँच पाए, शायद वो हॉल में हैं अभी भी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका और सबसे ज़्यादा शुक्रिया इस शख्स का, क्योंकि मैं तीन घंटे में जितना परेशान हो गया था, सर दर्द हो गया था, सर फटने वाला हो गया था, इस आदमी ने डेढ़ दिन उसको सहा है। इस आदमी ने डेढ़ दिन उसको सहा है। और उसके बाद जो कॉल्स आए, हर घर में जाकर, हर दरवाज़ा खटकाकर वहाँ से चावल, आटा, सूट सब कुछ उठाया है। काबिल तारीफ़ है कार्तिक साहब का काम। कार्तिक साहब, गुस्सा तो नहीं आया मुझ पे?
<laughs> नहीं बाजी, गुस्सा नहीं है, लेकिन बाजी मतलब एक लिमिट तक फ्रस्ट्रेट तो हो ही जाता है इंसान।
सच बोलना।
मैं कह रहा हूँ कुछ टाइम ऐसा था मतलब कि मेरा फ़ोन रुक ही नहीं रहा था, रुक ही नहीं रहा था।
फ़ोन आए थे? कितने फ़ोन थे?
मैंने ट्यूशन पढ़ा रहा था क्लास लेते वक्त, मुझे तीन से चार क्लासें मतलब सिर्फ कॉल्स के बीच में निकल गई। और बच्चे भी मतलब मैं कहता हूँ वो ऊपर वाले की दया कि वो बच्चे इतने सपोर्टिव हैं, उन्होंने कहा सर कोई दिक्कत नहीं, आज किसी की मदद हो रही है, आज आप रहने दो, कोई बात नहीं, हम आज जा रहे हैं, आप कल पढ़ा दे।
कोई आइडिया है कितने लोगों को मना किया है?
500 तो नॉर्मल होंगे, उससे ज़्यादा ही होंगे, 500 से ज़्यादा होंगे जिनको मैंने मना कर चुका हूँ।
जिनको मना कर दिया सेवा के लिए।
बहुत सारे लोग नाराज़ हो जाते हैं, मैं उनको ये कहना चाहूँगा कि हम उतनी ही सेवा ले सकते हैं, मैं उससे ज़्यादा लेके क्या करूँगा, मैं किसको दूंगा वो। ये इस शादी तक की सीमित थी, वो टारगेट पूरा हो चुका है। उन लोगों से माफ़ी जिन लोगों के, और कई लोग तो ऐसे भी हैं पाजी जिनको मैंने एक बार बोल दिया मैं ले लूँगा, दूसरी बारी उनकी शायद उनकी वो मुझसे कॉन्टैक्ट ही नहीं कर पाए।
टर्न नहीं आई उनकी, कॉल उठा ही नहीं पाया उनका।
पाजी मतलब एक तो कॉल आ रही है, बीच में एक वेटिंग, और एक बंदा वहाँ से लगातार कॉल कर रहा है, वो कटता है, उसकी वेटिंग आती है, फिर उसकी वेटिंग आती है। और कई लोग ऐसे हैं जो कितने घंटे मेरे से कॉन्टैक्ट ही नहीं कर पाए। तो इतनी ज़्यादा कॉल, इतना रिस्पॉन्स दिया लोगों ने, लेकिन अल्टीमेटली जो गोल था पाजी, खुशी इस बात की है हमने उसको अचीव कर लिया।
शादी कैसी होगी?
शादी पाजी धूमधाम से होगी जैसे वो होती है। और मैं पाजी ये आपका thank you कहूँगा कि आपने ये जो नया तरीका अपनाया, ये बहुत अच्छा, मुझे हम सबको बहुत सपोर्टिव लगा, क्योंकि कई जगह आपने, आपको तो पता ही है लोग कितना इस चीज़ से प्रॉब्लमेटिक जो हो जाती है।
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली
हाँ तो ये बहुत अच्छा तरीका है और ऐसे अगर हर बार ऐसे करना पड़ा वी आर रेडी और मेरे साथ मैं दविंदर भैया का बहुत शुक्रिया करना चाहूँगा। भाजी दस जगह वो मेरे साथ गए हैं, दस जगह उन्होंने सामान उठाने में मदद की। चरणदीप भैया को घर पे रात को खाना खा रहे हो तो उनको खाना खाते उठा दो, ये चरणदीप साहब को उठ के चले जाते हैं, जहाँ से राशन उठाने को उन्होंने बहुत मदद की।
साहब पाजी आ जाओ यहाँ पे।
इन दोनों का भी साथ है। शुभम साहब शायद कैमरे के पीछे हैं, इनको भी दो जगह भेजा, ये भी दो जगह गए, ये लेके।
मेरे कैमरामैन की बात कर रहे हैं।
जी जी जी, बिल्कुल।
ये दविंदर साहब आप भी इसमें हिस्सा बन कार्तिक साहब ने आपको भी खींच लिया बीच में।
सर सबसे पहले तो आपको सलूट है, आप ऐसी स्टोरियाँ हमारे तक पहुंचाते हो। तो ये आज मुझे बहुत अच्छा लगा आपके साथ। अगर आप इतनी दूर पहाड़ पहाड़ चढ़ के आ जाते हो, आज मुझे बड़ा अच्छा लगा आपके साथ आके। थैंक.
मैं अपने सभी डोनर से जो लगातार हमारी स्टोरियों का हिस्सा रहते हैं हाथ जोड़ के आप सबसे माफ़ी माँगता हूँ। सहारा बनो ग्रुप के राकेश जी हैं नई बस्ती से। उन्होंने कहा कि जितना भी खर्चा होगा शादी में राशन का वो हम उठाएँगे। ये सेवा हमें दे दो। हमने हाथ जोड़कर उनसे मना कर दिया। हम फिर उन्हें, हमने उनको बोला कि आप एक टीन तेल और एक टीन रिफाइन दे देना। लेकिन लास्ट मोमेंट में वो भी अरेंज हो गया तो हमने अपने रेगुलर डोनर को मना कर दिया। मैं समझ सकता हूँ राकेश जी इस बात को समझेंगे, लेकिन सहारा बनो ग्रुप नई बस्ती, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप ये सेवा आप करते हो। मेरे पास एक लिस्ट है, मैं जल्दी से वो लिस्ट पढ़ दूँगा।
भाजी लिस्ट थोड़ी सी मैं
और इसमें ज़्यादातर नाम मिस हो जाएँगे जिनको हम जानते भी नहीं हैं।
ये राकेश
राकेश मीनिया साहब हर कहानी का हिस्सा रहते हैं हमारे। ग्यारह हज़ार रुपये आपने भेजा है, शुक्रिया साहब। अमित पंडिता टेंट हाउस और
tent house makeup kits suits.
makeup Kit. हाँ आप पढ़े पाजी, आप।
हाँ ये अमित भैया इन्होंने टेंट हाउस के लिए आठ हज़ार रुपये की डोनेशन भेजी है। इन्होंने कहा टेंट हाउस सात आठ हज़ार रुपये में उस एरिया में हो जाएगा, ये मेरी तरफ से।
सोमराज।
मेकअप सोमराज जी ने पाँच हज़ार रुपये हलवाई के लिए भेजा है। ये रविंदर सिंह, रविंदर जी हैं अरनाज से, इन्होंने कहा जितनी वेजिटेबल लगेगी मैं दूंगा।
हम्म,
साहिल भैया हैं, ये Prem sweet shop new plot के पास रहते हैं, उन्होंने कहा है गुलाब जामुन, ये और भी पता नहीं क्या क्या देना चाहते थे, लेकिन मैंने सिर्फ गुलाब।
बहुत बढ़िया।
अंजलि जी से एक टीन ऑयल लिया मैंने। ये नरेंद्र कौर जी हैं, इन्होंने ब्लैंकेट भेजे हैं। साजन भैया हमें रास्ते में मिले, उन्होंने सूट भेजे हैं। अभिनंदन भैया ये मुझे दो दिन फ़ोन करते रहे हैं लगातार, ये कह रहे सारा राशन मैंने देना है।
मेरी बात हुई थी इनसे।
लास्ट में क्या हुआ, सिर्फ दही बच गया था। ये दही का वो भरा हुआ कैन जो है चालीस पचास किलो का दही, ये दही देके चले गए। और इन्होंने फिर सूट वगैरह और भी बहुत सारी चीज़ें दी।
भेज दिया।
अरशद जी है पाँच सौ रुपये की मदद भेजी है। जतिन अरोरा जी, इन्होंने क्लोथ्स भेजे हैं। सोहन लाल जी, राज जी, अंकु अंकुश अंकुश भैया इन्होंने मेकअप के लिए बोला, ये शायद हमारे साथ भी आए हैं। राकेश भैया हैं, इन्होंने डोनेशन भेजी है। पाजी कुछ ये खास लोग हैं जिनको मैं पहले मेंशन करना चाहूँगा, जिन्होंने ज्वेलरी भेजी है। ये मीनाक्षी शर्मा जी हैं, गोल्ड की ज्वेलरी इन्होंने एक, ये शुभम भैया ने वो रिसीव की हुई थी।
गोल्ड। हम्म
इन्होंने ये ज्वेलरी में मैं आपको बता दूं, इन लोगों ने आ, कुछ नथ ना, नाक की जो नथनी होती है और दो छोटे छोटी चीज़ें जो है वो भेजी हैं, उन्होंने भेजी है।
हम्म हम्म हम्म।
एक सेकंड, एक इन्होंने ये भेजी है गोल्ड की, और ये मीनाक्षी जी ने भेजे हैं।
ये किन्होंने भेजा है? बहुत बढ़िया पाजी।
मीनाक्षी मैम, आपकी ये जो दी हुई अमानत है, ये हम परिवार तक पहुंचा देंगे।
हाँ हाँ
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसके अलावा सुनीता मैम, जो रेगुलर हमारी कहानियों का हिस्सा साइंस कॉलेज के सामने रहती हैं, उन्होंने भी गोल्ड की सामान भेजा है। उन्होंने भी ये गोल्ड की ये भेजी है, ये और ये प्लस ये बेटी के लिए उन्होंने शगुन भेजा है, ये मैं अभी उनके हैंड ओवर कर दूंगा। ये गोल्ड की ये इन्होंने ये इयररिंग्स भेजी हैं, दो इन्होंने भेजी हैं। फिर इसके अलावा रास्ते में हमें एक मैम मिले, उनका नाम पूर्णिमा अब्रोल है, उन्होंने चांदी की वो भेजी हैं, पायल भेजी हैं, और ये कुछ ये क्या बोलते हैं, ये किसी दूल्हा ये ये उन्होंने भेजी हैं उन मैम ने जो आपने कहा जिन्होंने आपको रुला दिया, जो दिल्ली से हैं, क्या हाँ दर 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 मैम है वो, उन्होंने भेजी हैं ये।
हम्म। पायल। रिंग्स हैं हाँ। हाँ दर दर मैम दर मैम।
और गोल्ड का और भी पता नहीं ये, ये उमा मैम ने ये भेजा है नेकलेस, ये पता नहीं क्या क्या सामान लोगों ने भेज दिया, ये पायलें भेजी है।
पाजी कितना गोल्ड लेके आए हो?
तो ये सब लोग हैं। इसके अलावा एक व्यक्ति हैं, एक और न्यूज़ लाइन के पाजी, इनका भी पोर्टल है पीपी न्यूज़ लाइन, हाँ इन्होंने सात सूट भेजे हैं, इन्होंने सात सूट भेजे हुए हैं।
पीपी न्यूज़ मेरी बात हुई है साहब से। सात सूट उनकी मैडम से मेरी बात हुई थी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये उन्होंने भेजे हैं। फिर नीलम शर्मा जी हैं, उन्होंने इयररिंग्स भेजे हैं। सुनील भी हैं, इन्होंने चार सूट भेजे हैं। हाँ ये इयररिंग्स आई हैं।
अच्छा।
और पाजी दो लोग और, एक जाहिदा मैम और एक अशोक जी। जाहिदा मैम ने राशन की लिस्ट जब मैंने इनको फॉरवर्ड की, उन्होंने आधे से ज़्यादा राशन टिक करके ये मेरे हिस्से में दे दिया। ठीक है, इन इनसे मैंने राशन सुबह चरणदीप साहब ने पिक किया, और ये अशोक जी हैं, उन्होंने सिक्स थ्री थ्री वन उस किराने वाले के अकाउंट में ट्रांसफ़र किया, जहां से मैंने वो राशन पिकअप किया इस परिवार के लिए। तो ये बहुत सारे लोग हैं। भाजी कुछ लोग रह गए थे, जैसे रोमित भैया, इन्होंने एलईडी भेजी हुई है। रोमित भैया अपनी बार बार अपनी आइडेंटिटी छुपाते हैं। ये रोमित भैया इंडिया के बाहर के, मैं ऐसा ही कहूँगा, ये अपनी आइडेंटिटी छुपाते हैं। फिर एक भैया राजकुमार भैया, उन्होंने कहा है वो डिस्पोजल के लिए देंगे, पैसे देंगे। तानिया मैम हैं, ये जानीपुर से हैं, इन्होंने पानी भेजा हुआ है, जितना भी पानी इसमें लगेगा पानी की बोतल वो तानिया दे देंगे। फिर एक दीक्षा मैम है, वो तालाब तिलो रहती हैं, उन्होंने पांच सूट्स भेजे थे मेरे हाथ में, मैंने उनसे कलेक्ट किए थे। फिर ये राजेंद्र जमवाल जी हैं, इन्होंने सूट्स भेजे थे, प्लस इन्होंने बच्चे के लिए जो है वो शगुन भी भेजा था। तो ये कुछ लोग जो रह गए थे।
सुखदेव साहब से बात हुई थी।
पाजी सुखदेव भैया ने मुझे कहा कि मैं दस हज़ार रुपये पंद्रह हज़ार जो भी कम पड़ते मुझे बताओ। मैंने उनको मना कर दिया क्योंकि काफ़ी हद तक सी चीज़ें जो है बाहर से हो गई थी। चिंकल भैया ने राशन के लिए बोला कि मैं सारा राशन देना चाहता हूँ, मैंने उनको भी मना कर दिया। तो ये जो हमारे रेगुलर डोनर्स है मैक्सिमम को मैंने मना कर दिया है क्योंकि बाहर से हमें मैक्सिमम लोगों ने डोनेशन दे दी थी इस चीज़ के लिए। जी।
बहुत बढ़िया। और धीरज साहब ने भी कहा था कि मैं कुछ देना चाहता हूँ, हमने उनको मना कर दिया।
चीनी।
मना कर दिया धीरज साहब।
हाँ, अनिल अनिल भैया, उन्होंने पनीर की सेवा की थी क्योंकि एक और हाँ एक शख्स है बाजी, उनका नाम है अमर चीज़ कॉर्नर करके, ये लोअर मुट्ठी में रहते हैं। दस किलो पनीर जो है वो उन्होंने भेजा हुआ है वो उनकी तरफ से।
यही है पाजी फाइनल ये यही।
शुक्रिया भाजी।
और पता नहीं पाजी कितने लोग हैं।
पता नहीं, मुझे भी नहीं पता।
मैं नहीं जानता और कितने लोग हैं। कुछ लोग हैं जिन्होंने मेरा नंबर देख के गूगल पे फ़ोन पे, मैं उनको ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप प्लीज़ ऐसे डोनेशन मत किए कीजिए करिए। अगर हमें ज़रूरत होगी हम आपको बता देंगे।
उस पर बात करने वाले हैं हम।
वो 200 100 रुपये वो अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देते हैं, मैं नहीं जानता उनको।
उस पर बात करने वाले हैं हम। ठीक। उस पर बात करेंगे अभी। चरणदीप साहब, रात को कितने बजे कार्तिक का फ़ोन आया था?
ਭਾਜੀ ਜਿਹੜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕਾਲ ਆਈ ਹੈ ਕੋਈ ਸਵਾ ਬਾਰਾਂ ਵਜੇ ਕਾਲ ਆਈ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਕਲੈਕਟ ਕਰਨੇ ਨੇ।
हाँ।
ਤੇ ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸਵੇਰ ਹੋਈ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਸੱਤ ਸਵਾ ਸੱਤ ਵਜੇ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਗਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਜ਼ਾਹਿਦਾ ਪਰਵੀਨ ਜੀ ਨੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰਾਸ਼ਨ ਖਰੀਦਿਆ। ਹਾਲੇ ਉਹ ਪਿਆਜ਼ ਲੈਣ ਜਾ ਰਹੇ ਸਨ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਬਜ਼ੀ ਵੀ ਦਿਆਂਗਾ। ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਹੋ ਗਿਆ ਨੈਕਸਟ ਸਟੋਰੀ ਕੋਈ ਵੀ ਆਏਗੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। ਤੇ
इस बार मैंने गुरु अमरदास सेवा ट्रस्ट को भी मना कर दिया। ये लोग भी नाराज़ हैं मुझसे, कैमरे के सामने मुस्कुरा रहे हैं, लेकिन रास्ते में मुझसे नाराज़ आए हैं कि आपने हमारी सेवा क्यों नहीं ली। ज़रूरत नहीं पड़ी जनाब, आप हमारे रेगुलर डोनर हो, ज़रूरत नहीं पड़ी आपकी, लोगों ने इतना प्यार दे दिया, उसके लिए एक बार फिर माफ़ी चाहता हूँ मैं आपसे।
ਚਲੋ ਭਾਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲ ਤੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜਦ ਤੱਕ ਇਹ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਹਨ ਤੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਵਿਆਹ ਇੱਕ ਛੱਡ ਕੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿਆਹ ਹੋਣਗੇ ਅਸੀਂ ਭਾਜੀ ਰੈਡੀ ਹਾਂ। ਜੀ।
एब्सोल्युटली शुक्रिया पाजी। और मेरे आने से पहले दुल्हन को मेहंदी लग चुकी थी। यहाँ आने से पहले मुझे पता नहीं वो कौन लोग थे, ये चेहरे हैं वो जो यहाँ पहले पहुँच गए थे। आपका नाम क्या है मैम?
मेरा नाम साक्षी है।
आप कहाँ से आए हो?
हम पौनी से।
मेहंदी लगाने कब आए?
हम सुबह बारह बजे आ गए थे यहाँ पे।
तो मेहंदी की रस्म हो गई।
हाँ जी।
मेहंदी कौन लगाता है? भाभी लगाती हैं, तो आप भाभी बन गई आज इनकी।
हाँ जी बन गए।
हाँ? शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
कोई बात नहीं।
आपका नाम क्या है सर?
मेरा नाम गोपाल शर्मा।
आप इनके
हाँ जी।
हाँ पौनी से।
हस्बैंड हैं? आ, आप उनके ब्रदर हैं?
नहीं ब्रदर है। हाँ जी हाँ जी। हम सुबह आए थे बारह बजे।
क्या
बोले थोड़ा मेकअप का करना है तो इसीलिए पहले आ गए और कार्तिक भैया ने फ़ोन किया था। बोला आप पहुँचो तो हम भी पहुँचने वाले हैं। तो देखो जाके क्या सिस्टम है उधर। तो ये भी बोल रहे हैं हम भी नए हैं यहाँ। तो हम तो इधर लोकल ही रहते हैं मतलब ज़रूरत थी बिल्कुल जी।
आपको लगा ये देख के कि इनको ज़रूरत थी? ज़रूरत थी।
हाँ जी।
शुक्रिया पाजी। आप सर, आप, आपका तारुफ क्या है?
मेरा नाम अंकु है मेरी आपसे बात है।
आप इनके क्या लगते हैं?
मैं इनका हस्बैंड हूँ।
आप आए हैं या लाए गए हैं?
नहीं हम मैं इन सबको लाया हूँ साथ में।
हाँ? <laughs> आप साथ लेके आए हैं सबको।
जी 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 जी।
इन्होंने सब मिलाया
बहुत बहुत शुक्रिया पाजी आपका, आपने इस बच्ची को मेहंदी मेहंदी लगाई, इससे बड़ा सवाब का काम कोई नहीं है, इससे बड़ा कोई काम नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
तैयार भी यही करेंगे आप, सारा आप तैयार भी आप करेंगे। आप ब्यूटी पार्लर काम करते हैं?
सारा सारा पूरा टोटल।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
अच्छा, ये तो बड़ा सोने पे सुहागा हो गया।
लहंगा और मेकअप सब कुछ हमारी तरफ से होगा इसका।
लहंगा मेकअप सब आप करेंगे।
हाँ जी सब हमारा।
मेकअप किट है इसमें, दो तीन मेकअप किट्स हैं इसमें, आप वो यूज़ कर लेना वो भी।
हाँ जी। ओके।
और यहाँ के कुछ लोग हैं, ये साहब हैं, मेरी पता नहीं किस किस से फ़ोन पे बात हुई है, मुझे याद भी नहीं। आपका नाम क्या है सर?
जीत कुमार सर।
मुझसे बात हुई थी फ़ोन पे?
जी।
भूल जाता हूँ बाजी, भूल जाता हूँ।
नहीं नहीं कल सुबह बात हुई थी।
आपने मुझे क्या कहा अभी नीचे? मुझसे हज़ार रुपया ले लो।
जी।
पाजी नहीं ले सकते।
सर मेरा मतलब नहीं जाए।
अगली किसी और कहानी में दे देना। यहाँ कार्तिक साहब ज़रूरत है हज़ार रुपए की? नहीं ज़रूरत है भाजी, नहीं ज़रूरत।
नहीं वो तो ठीक है सर लेकिन मेरी तरफ से मतलब हो जाता तो ठीक था।
अगली किसी कहानी में आप दे देना।
नहीं वैसे तो मैं हर कहानी में हिस्सा रहता हूँ थोड़ा थोड़ा ज़्यादा तो नहीं।
मुझे पता है भाजी, आप अकाउंट में डिपॉजिट करते होंगे उनके।
जी जी जी।
हाँ, अगली बार आप ज़रूर देना, लेकिन इसमें ओवरफ्लो हो जाएगा। हमें ओवरफ्लो क्यों करना है, है ना?
ना जी सही है ना सही है बात सही
आपके खून पसीने की मेहनत की कमाई है, तो यहाँ पे बहुत मेहनत हो, हो गई है मदद।
जी।
शुक्रिया बाजी हमसे बात करने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया आपकी बहुत धन्यवाद।
ये हमारा इंतज़ार कर रहे थे रास्ते में बामला में, पता नहीं इनको एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटे इंतज़ार करना पड़ा। आपका नाम क्या है मैम?
पूजा।
आप कहाँ से हो?
ज्योड़ियों से।
अखनूर से आगे जोड़ियाँ जो, यहाँ से आप स्पेशली इसके लिए आए हो?
हाँ जी। हाँ जी।
मिले आप?
हाँ जी अभी मिले हैं, अच्छा लगा।
जी जी। अच्छा, आप कुछ लेके आए हैं इनके लिए?
हाँ साथ में एक सूट लाया मेकअप का सामान कलीरे
सूट लाया।
थोड़ा राशन लाया
और थोड़ा सा चांदी का सामान।
अरे बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
का पैरों के लिए बिच्छू है पायल चांदी का सिक्का साथ में मेरे ख्याल।
जी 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 जी, बहुत बढ़िया, बहुत ही उम्दा।
जी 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 सर के लिए थोड़ा सा जितना हो सके छोटा मोटा।
अरे अरे, छोटा मोटा मत कहो आप इनको, इनको दिया गया एक रुपया एक लाख के बराबर है।
तो जी जी।
बहुत बढ़िया बाजी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आपका नाम क्या साहब?
रमेश नाम मेरा।
रमेश जी, ठीक है, आप मिले दुल्हन से?
बिल्कुल बिल्कुल भाई मिले पूजा जी मिले।
वो अच्छे से बात भी नहीं कर पाते हैं, वो अच्छे से बात भी नहीं करते।
नहीं नहीं कर पाते हैं। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
जैसा कि मैंने कहा था कहानी में कि थोड़ा सीधे हैं, थोड़ा सीधे हैं सब, ऐसे पूरा परिवार ही ऐसा है।
हाँ नहीं बिल्कुल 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 सही है। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। सर सबसे बड़ी खुशी हमें कि आप इतना अच्छा काम कर रहे हैं और शुक्र है कि हमें ऐसा मौका मिला आने से।
शुक्रिया साहब।
हाँ जी।
यहाँ पे कुछ और लोग भी हैं जिन्होंने जिम्मेदारी ली है, यहाँ के लोकल्स हैं, ये वो चेहरे हैं, इन्होंने हॉल बुक कर दिया। जब कहानी देखी उन्होंने कहा वहाँ वो क्या करेंगे, कैसे करेंगे, बारिश है, उन्होंने एक हॉल की बुकिंग करवा दी। सर आपका नाम क्या है?
मेरा नाम कुलदीप मुनासा, मैं सोशल वर्कर हूँ। जैसे ही मुझे जानकारी मिली बारिश का मौसम है तो मैंने जहाँ के लोकल पंचायत सरपंच है उनसे ताल्लुक़ किया। उनके साथ मिलकर बात करके हमने हॉल बुक किया है। जो मास्टर जी हैं जिनकी सहायता से हमारा हॉल बुक हुआ है।
सर आप पिछली कहानी का भी हिस्सा थे, वहाँ भी मदद की थी और यहाँ भी आपने मदद की है।
जी। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। जब ज़रूरत थी।
ज़रूरत थी इनको, आप तो लोकल हैं यहाँ के, सभी भाई और थोड़े सीधे हैं, है ना, सीधे हैं।
हाँ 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 हाल की ज़रूरत थी। जी सभी भाई सीधे हैं सीधे।
और मुझे किसी ने ये भी कहा है कि इनको अगर आप 20, 25, 30 रुपए दे दो और सारा दिन काम करवाते रहो, ये करते रहेंगे 25-30 रुपए के लिए भी।
बिल्कुल करते रहेंगे। पच्चीस तीस रुपये में ये काम करते रहेंगे।
हमारी यही प्रार्थना थी कि जो राशन था वो सब वहाँ जिम्मेदारी हम उठाए। हमने आपको भी कॉल किया आपको भी कॉल कॉल की थी, आप राशन कुछ ना लेके आए, सिर्फ आप आए तो टोटल जिम्मेदारी शादी की हम लेते हैं।
मुझे पता है आपने कॉल किया था मुझे। इन्होंने कहा था कि आपको वहाँ यहाँ सिर्फ आना है, शादी का हिस्सा बनना है, सारा बंदोबस्त हम करेंगे, लेकिन आप लोगों ने नहीं करने दिया। वो कौन लोग हैं मैं जानता भी नहीं, उन लोगों को मैं जानता नहीं हूँ। ये साहब पहली बार मेरी कहानी का हिस्सा बनने जा रहे हैं। ये रितिका जी के हस्बैंड हैं, हर कहानी में हिस्सा रहते हैं लेकिन कैमरा के सामने नहीं आते।
बहुत दूर था यहाँ पे, सफ़र लंबा था। नहीं था नहीं था।
नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं।
मिले आप इनसे?
हाँ हाँ मिला।
ज़रूरत थी इनको?
बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी।
क्योंकि जिनके सात भाई हों, इनका एक भाई जवान हो, हम उनकी कहानी भी नहीं करते। यहाँ तो सात जवान थे, लेकिन कैपेबल नहीं थे।
मगर वो कैपेबल नहीं थे उस तो इसलिए बहुत ज़्यादा अच्छा किया।
ठीक किया हमने साहब? अच्छा किया।
जी जी।
रितिका जी आज आई नहीं क्योंकि उनको घर में कुछ दिक्कत थी, इसलिए वो इसलिए नहीं आ पाई।
हाँ, घर में प्रॉब्लम है तो इसलिए हाँ जी हाँ जी जी जी।
रितिका जी, आपका दिया हुआ सब सामान इन लोगों के पास। पाजी, आप यहाँ के लोकल हैं?
जी।
यहीं रहते हैं?
हाँ, यहीं रहते हैं।
ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत ही अच्छा। मुझे लगता है कि मैं सब लोगों से बात कर चुका हूँ। एक बात अब जो, जो आपसे मैं कहना चाहता हूँ, आप ध्यान से सुनिएगा। ये अगर आप लोग चाहते हैं कि हम ऐसी कहानियां लंबे समय तक करते रहें, <coughs> कुछ बातों को आपको ध्यान रखना पड़ेगा। हम किसी भी शादी में अकाउंट नंबर नहीं देंगे, खासकर जो मैरिज की स्टोरी होगी उसमें अकाउंट नंबर नहीं देंगे। कारण, मुझे एक महीने में 100 कॉल्स आते हैं कि इस बेटी की शादी है, आप मदद कर दो। यहां तक मैं एनालाइज कर पाया हूं, शायद उनमें से कुछ ये चाहते हैं कि अकाउंट नंबर चला जाएगा, एक बड़ा अमाउंट आ जाएगा। मैं शादियों में, शादियों की स्टोरी जरूर करूंगा, लेकिन आपकी जरूरत है शादी करवाना। हम सिर्फ शादी करवाएंगे, आपसे मदद मांगेंगे शादी के लिए। कुछ बीच में ऐसे लोग भी हैं जो इस मंशा से मुझे फोन करते हैं कि अकाउंट में एक बड़ा नंबर आ जाएगा शादी के बाद, और वो इतने जो हालत ऐसी है, मुझे ऐसी कहानियां करनी है। इसलिए हमने ये सुनिश्चित कर दिया है कि दुल्हन का चेहरा नहीं दिखाएंगे, क्योंकि शादी के बाद उसको बाजार जाना है, अपने लोगों में जाना है, और ये कहानियां लाखों लोग देखते हैं, तो उसका चेहरा हमको नहीं दिखाना है। और दूसरी बात जो आपको करनी है, अगर आप चाहते हो कि मैं ये स्टोरियां, ये कहानियां लंबे समय तक करता रहूं, मेरे साथ जो भी लोग कर रहे हैं, जो भी लोग ये सेवा कर रहे हैं, लोगों की मदद कर रहे हैं, आप सबको एक चीज का ध्यान रखना है, जो डोनर है, अगर आपको फाइनेंशियल हेल्प करनी है, उसके दो रास्ते हैं। अगर पैसे देने हैं, पहला, जो अकाउंट नंबर हम विक्टिम का देते हैं, आप उसमें पैसे जमा करवा दीजिए। दूसरा, अपने हाथ से उस कहानी तक जाइए, उन लोगों तक जाइए, उनको पैसे दीजिए। तीसरा ऑप्शन कोई नहीं है। किसी का हवाला देकर, किसी को कैश देकर ये मत करिए जनाब, इससे गुनाहगार आप हैं। आप जो हम जैसे लोग ये काम कर रहे हैं, हमें गलत रास्ते पे ले जा रहे हैं आप लोग, हमें गलत रास्ते पे ले जा रहे हैं। अगर आपने फाइनेंशियल हेल्प करनी है, किसी की पैसे की मदद करनी है, दो ऑप्शन, दो रास्ते। एक, सीधा विक्टिम के अकाउंट में ट्रांसफर कीजिए। अगर आप वो नहीं कर सकते तो फिजिकली यहां तक आइए, विक्टिम फैमिली तक आइए, उनको अपने हाथ से पैसे दीजिए। तीसरा कोई रास्ता नहीं है। ये बात आप याद रखिए। अगर जो पाथ हमने चुना है इस पर लंबे समय तक चलना है तो ये करना पड़ेगा। ये पंच साहब हैं, मेरी इनसे बात हुई थी, ये अभी भी हाल में थे, अभी यहाँ से वापस पहुंचे हैं। मैंने इनसे पूछा पैसे चाहिए? बोलते नहीं। क्या चाहिए? सिर्फ राशन। और उन्होंने कहा कि वो बच्ची कहती है कि मुझे लाल चूड़ी चाहिए, एक सूट दे दो, चप्पल दे दो, बस यही कहा था।
सर, मैं सबसे पहले आपका धन्यवाद करता हूँ कि इस इस घर में आप भाई बन के भी आए हो और भगवान बन के आए हो। इसलिए मैं आपका किन शब्दों के साथ धन्यवाद करूं, मेरे पास कोई शब्द नहीं। इनसे दुखी कोई संसार में मेरे ख्याल में कोई भी नहीं है। आपने भी पता नहीं कितनी शादियां करवाई हैं, लेकिन इससे ज़्यादा दुखी कोई नहीं।
नहीं है दुखी इससे ज़्यादा कोई।
तो सर, मैंने ही आपको ये कहा था कि इस बच्ची के अकाउंट में पैसा मत डालें, क्योंकि मेरे जैसे कोई और लोग भी हैं जो सोच रहे हैं ये सादा परिवार है, शरीफ है, हम अपनी दुकान चलाएंगे।
जी, हम्म,
लेकिन आपने उस फैसले को समझते हुए आपने ये ठीक किया कि इसके खाते में पैसा नहीं डालेंगे, इसको राशन देंगे। सर, इस फैसले से सब लोग खुशी हैं। और मैं आपके साथ और मीडिया भी बहुत है हिंदुस्तान का जो पैसे लेकर के खबर देता है, लेकिन कभी किसी से किसी गरीब को पैसा नहीं दिलवाया, ना ही वो इस तरह आपकी तरह भाई और भगवान बन के लोगों के बीच गए।
मैं आपका पहला जो सुझाव है उसको मान लेता हूँ।
जी,
मैं भगवान बन के नहीं आया, मैं भाई बन के आया हूँ। मैं पहले मान लेता हूँ।
इनके लिए भगवान हो, मेरे लिए भगवान हो, इससे कोई बड़ी बात नहीं।
शुक्रिया साहब, शुक्रिया हमसे, शुक्रिया। शादी अच्छे से होगी?
शादी बहुत अच्छी है। आप हम काम कर रहे हैं ब्रिज का, आपका काम ख़त्म नहीं हुआ।
मेरा काम खत्म हो गया अब।
हम ये सोचते हैं कि मेरी आयु भी आप में चली जाए, आपकी टीम को चली जाए, लेकिन हम काम करेंगे ब्रिज का, जो पुल का काम है वो हम करेंगे।
शुक्रिया साहब, शुक्रिया साहब।
आपसे हम सहायता मांगेंगे, ज़रूरत होगी ऐसे लोगों के लिए।
ये कहानी मुझे इन साहब ने बताई थी, पहली बार इनसे मिल रहा हूँ। फ़ोन पे इन्होंने कहानी बताई थी। वो बच्ची कहती है वो लाल चूड़ी चाहिए, उसको ये कहना नहीं आता था कि उसको चूड़ा बोलते हैं। वो लाल चूड़ी मांगी थी उसने। आज इनके पास पैंतीस से चालीस सूट, पता नहीं मैंने गिने नहीं, लेकिन 200 से 250 रिजेक्ट कर दिए सूट। रिजेक्ट का मतलब मना कर दिया लोगों को। उन लोगों से भी माफ़ी चाहता हूं और उन लोगों से भी माफ़ी चाहता हूं जिन्होंने मुझे डांटा भी। उन्होंने कहा कि आपने अकाउंट नंबर क्यों नहीं दिया, हम Canada, America, Australia, New Zealand, South, पता नहीं कहां कहां बैठे हैं, हम यहां से पैसा डालना चाहते हैं।